गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स बहुत सालों के शासन के बाद में दोस्तों 2014 में कांग्रेस का शासन इंडिया से ख़त्म हुआ और इंडिया में BJP government की सरकार बनी और नरेंद्र मोदी हमारे भारत के प्रधानमंत्री बने थे। उस समय दिल्ली में पेट्रोल इकहत्तर रुपये इक्यावन पैसे के हिसाब से बिक रहा था पर लीटर और डीजल जो बिक रहा था वो संतावन पॉइंट अट्ठाईस रुपये लीटर के हिसाब से बिक रहा था। लेकिन 2017 के बाद से सिचुएशन बदल गया दोस्तों। हर एक दिन छः बजे, यानी कि हर एक दिन सुबह में छः बजे पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस रिवाइज होते हैं, डेली के डेली रिवाइज होते हैं। 2013 के डेटा में आपको, सॉरी 2020 का 13 दिसंबर 2020 का डेटा बता रहा हूँ, यानी कि कल का मैं डेटा आपको बता रहा हूँ। दिल्ली में पेट्रोल तिरासी रुपये इकहत्तर पैसे के हिसाब से बिक रहा था और डीजल जो था seventy three point eighty seven रुपये के हिसाब से बिक रहा था। दोस्तों 2014 के बाद से और 2020 के बाद से आप इन दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं। जो 2014 में 71 रुपीज़ पेट्रोल था और संतावन रुपये डीजल बिक रहा था, उन दोनों के बीच का जो रेशियो गैप था, यानी कि रेशियो था, यानी कि जो गैप था रुपीज़ का, वो बारह रुपये का गैप था। और अभी देख लीजिए जो गैप इनके बीच में तिरासी और तिहत्तर का, वो मेनली दस रुपये का गैप है। लेकिन रेट में देखिए, जो इकहत्तर रुपये था वो अब तिरासी रुपये हो चुका है, जो डीजल संतावन रुपये था वो आज तिहत्तर रुपये के हिसाब से बिक रहा है दोस्तों। यानी कि जो रेट पे पेट्रोल था उससे भी कहीं ज़्यादा डीजल आज बिक रहा है। सिनेरियो देखिएगा inflation का। उसके बाद मैं आपको नवंबर 2020 का कुछ डेटा बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। इंडिया का जो रिटेल inflation है वो छः साल में सबसे ज़्यादा हाई है दोस्तों। आज तक कभी भी छः साल के पहले इतना हाई नहीं था जो कि आज है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इंडिया का जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स inflation है कि जो हम लोग inflation कंज्यूमर के बेस पे मेजर करते हैं, वो 14 से यानी कि 2014 के मई 2014 से अभी तक सबसे ज़्यादा हाई है दोस्तों। अक्टूबर का मैं डेटा बता रहा हूँ, seven point sixty one percent था। वैसे ही आप बेवरेज में देख सकते हैं inflation, फूड एंड बेवरेज में inflation, कोर inflation देख सकते हैं, रिटेल inflation यहाँ पे देख सकते हैं। मैं आपको मेनली मोटे मोटे तौर पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखिए रियलिटी inflation के बारे में और unemployment के बारे में मैं यहाँ पर दो टॉपिक को कवर करने वाला हूँ। RBI की मॉनेटरी पॉलिसी ने, RBI की मॉनेटरी कमेटी ने दोस्तों, यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने inflation को टैकल करने के लिए बोला था कि हम टारगेट रखते हैं कि फोर परसेंट तक हम क्या करेंगे, रिटेल में inflation को कैप करके रखेंगे, फोर परसेंट से ज़्यादा हम रिटेल में inflation नहीं होने देंगे। लेकिन आप देख सकते हो ऊपर में RBI की कोई भी टैकल करने वाली पॉलिसी उसके काम नहीं आ रही है, क्योंकि फोर परसेंट हमेशा ही ज़्यादा है वो दोस्तों। उसके बाद में यहाँ पे देखिए मैंने ढेर सारे inflation के बारे में मेंशन किया है, मीट एंड फिश पे क्या inflation है, वेजिटेबल में क्या है, सब रेशियो पिछले महीने और उसके अगले महीने का मैंने जिक्र किया है। लेकिन मैं आपको मेनली 2014 और 2020 का रेशियो यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश कर रहा हूँ और अभी सिचुएशन क्या economy का वो मैं आपको यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ। डिफरेंट इकोनॉमिस्ट ने दोस्तों जो जीडीपी का ग्रोथ रेट था जो पहले प्रेडिक्ट किया गया था उसको उन्होंने रिवाइज किया है, मतलब उन्होंने बदलाव किया, बोला कि ऐसा नहीं हो सकता जो कि मैंने, जो कि हम लोगों ने पहले बताया था। तो अब जो जीडीपी का ग्रोथ रेट दिखाया जाएगा, अब जो जीडीपी का उन्होंने प्रेडिक्शन किया है वो बहुत ही दोस्तों खतरनाक चेहरा एक तरीके से अगर देखा जाए तो, क्योंकि इंडिया एक बहुत बुरी तरीके से एक ऐसी गंभीर स्थिति से गुजर रहा है जिससे निकलना बहुत टफ होगा इंडिया को दोस्तों। क्यों होगा मैं आप आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ।
बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट ने रिवाइज किया जीडीपी को ग्रोथ। अभी हाल ही फिलहाल में इकतीस अगस्त को दोस्तों, अगस्त में ही जीडीपी का रेशियो, जीडीपी का जो न्यू डेटा उन्होंने लॉन्च किया था, तो उसमें उन्होंने दिखाया था, उन्होंने बोला था कि जो हम लोग सोचे थे, यानी कि जिस हिसाब से इकोनॉमी श्रिंक कर रही है, यानी कि जिस हिसाब से इकोनॉमी श्रिंक कर रही है उस हिसाब हम लोगों ने सोचा था उससे ज़्यादा कहीं तेज़ी से इकोनॉमी जो है वो श्रिंक कर इंडिया का। India rating and research company, मतलब इंडिया की रेटिंग एंड रिसर्च कंपनीज हो, चाहे गोल्डमैन सैच हो, आईसीआरए हो, चाहे क्रिसिल हो, सबने निगेटिव डायरेक्शन दिया कि इंडिया के जो इस साल करंट ईयर में जो ग्रोथ रेट रहेगा वो बहुत ही खतरनाक रहेगा, बहुत ही तेज़ी से इंडिया की जो इकोनॉमी वो सिकुड़ रही है इनके हिसाब से। लेकिन अब धीरे धीरे बूस्टअप हो रहा है, लेकिन अभी भी उस पेस से नहीं हो रहा दोस्तों। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भी बोला था कि जो हमारा कंट्री है वो भी अभी श्रैंक हो रही है, उसकी इकोनॉमी अभी श्रैंक हो रही है और साथ ही साथ में अनप्रेसिडेंटेड रिसेशन आ सकते हैं इंडिया में, RBI की कमेटी ने भी बोला है दोस्तों। अगर सब ये होगा, यानी कि हमारी जब इकोनॉमी इकोनॉमी हमारी श्रिंक हो रही है और उस हिसाब से तेज़ी से नहीं बढ़ रहा है जिस हिसाब से बढ़ना चाहिए था, तो ये क्या करेगा, बहुत भयानक unemployment लेके आएगा और और डिस डिसगाइज unemployment लेके आएगा दोस्तों। हम बताएंगे डिस डिसगाइज unemployment क्या होता है, मैं नीचे जिक्र करूंगा। और मैसिव unemployment तो जानते ही हैं, क्योंकि बहुत सारे नौ बहुत सारे लोगों की नौकरियां चली गई हैं, जॉब चला गया है, वो कहाँ जाएंगे, कहीं ना कहीं वो किसी दूसरे सेक्टर में इन्वॉल्व होंगे। और इंडिया के केस में अधिकांशतः वो फार्म सेक्टर में जाके इन्वॉल्व हुए हैं। हम लोग उस पर बात करेंगे दोस्तों। क्रिसिल ने सितंबर के अपडेट में दोस्तों दो चीज़ के बारे में जिक्र किया था। क्रिसिल जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, हर एक इकोनॉमी के बारे में वो रेटिंग करती है, तो ये अक्टूबर में यानी कि सॉरी सितंबर में इसने दो चीज़ों को फोकस किया था। मेनली इसने क्या फोकस किया, इसने बताया कि जो गवर्नमेंट है हमारे इंडिया में क्या है, इंडिया के बारे में इसने बताया कि जो इंडियन गवर्नमेंट है, हम उसके बारे में बताएंगे अभी दोस्तों। तो इसने पहला ये बताया कि जो कोविड है, कोविड नाइन्टीन का जो स्प्रेड वो बहुत तेज़ी से अभी भी बढ़ रहा है, अभी भी उसको ख़त्म नहीं किया गया है। और दूसरा इसने ये बताया कि जिस समय लॉकडाउन लगा हुआ था उस समय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बोला था कि हम अपनी इकोनॉमी का 1.2 परसेंट खर्च करेंगे इस पर, कोविड नाइन्टीन पर उतना खर्च हो सकता है। लेकिन उसके बावजूद भी गवर्नमेंट उसके बावजूद भी गवर्नमेंट ने बोला था कि हम वन परसेंट एक्स्ट्रा जीडीपी का खर्च करेंगे इस पर। लेकिन ऐसा सोचा गया था, लेकिन सरकार ने ऐसा नहीं किया। यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ दोस्तों कि 1.2 percent of GDP that was announced in the immediate aftermath of the lockdown but it has not happened, लेकिन ये नहीं हुआ दोस्तों। इसीलिए क्रिसिल ने क्या बोला, क्रिसिल ने ये एस्टिमेट किया कि इंडिया जो है वो 13 परसेंट रियल जीडीपी को लॉस करेगा, परमानेंटली लॉस करेगा दोस्तों। अब समझ लिया परमानेंट लॉस क्या है। देखिए तेरह परसेंट रियल जीडीपी का मतलब हुआ कि 30 लाख करोड़ इंडिया में नुकसान हो गया है दोस्तों। ये ऐसा नुकसान है जिसको कि हम रिवर्स नहीं कर सकते, हम दोबारा इसको नहीं कर सकते, हो गया तो हो गया, अब ये दोबारा नहीं आ सकता है दोस्तों। That is the permanent loss. लेकिन 30 लाख करोड़ का जो लॉस हुआ था, सरकार उसको भरपाई करने के लिए, बूस्टअप करने के लिए कितना खर्च किया? आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत में केवल उसने 3 लाख करोड़ को लॉन्च किया दोस्तों, कि हम 3 लाख करोड़ खर्च करेंगे। उससे क्या होगा जब 30 लाख करोड़ खत्म हो गया, वो नहीं आ सकता, उसको बूस्टअप करने के लिए कोशिश कर रहे तो एक बहुत छोटा सा समझ लीजिए, बहुत छोटा इनिशिएटिव है इसको अगर देखा जाए तो दोस्तों, जो कि मैं नहीं अधिकांश इकोनॉमिस्ट इसके बारे में बोल रहे हैं।
जब से कोविड नाइन्टीन के लॉकडाउन को धीरे धीरे ख़त्म करने की कोशिश किया गया दोस्तों, वैसे धीरे धीरे economy बूस्टअप हो रही है, धीरे धीरे अलग अलग सेक्टर में ओपनिंग हो रही है, लोग जा रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, लेकिन उसका उसका जो सबसे बड़ा जो इम्पैक्ट देखा गया है वो सबसे बड़ा इम्पैक्ट है वाइड स्प्रेड जॉब लॉसेस का। बहुत भयानक तरीके से लोगों का जॉब खत्म हुआ है जो नौकरी कर रहे थे, और उसके चलते हमारे इंडिया में इकोनॉमिक unemployment बहुत तेज़ी से बढ़ा हुआ है, और unemployment बढ़ा है तो उसके चलते एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी कम हुई है दोस्तों। इस साल यानी कि करंट फाइनेंशियल ईयर में हमारा जो इंडिया का ग्रोथ रेट है यानी कि जीडीपी रेट है वो 10 परसेंट तक श्रिंक कर सकता है जो दोस्तों, जीडीपी यानी कि इंडिया जीडीपी वो 10 परसेंट तक श्रिंक कर सकता है। तो इसका मतलब क्या है कि इंडिया में जो unemployment है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। अगर unemployment नहीं बढ़ता तेज़ी से तो हमारे इंडिया की जो ये जीडीपी रेट है वो श्रिंक नहीं करती, वो बहुत तेज़ी से बढ़ता है यहाँ पे दोस्तों। अब देखिए हम यहाँ पे आपको एक बात बताने की कोशिश कर रहे हैं, NSSO का डेटा को हम यहाँ पे जिक्र करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि लॉकडाउन के बाद से इंडिया में अपॉर्चुनिटी की कमी हुई है, चाहे इंडिया में तेज़ी से unemployment बढ़ा है, ऐसा नहीं है। Unemployment इंडिया में लॉकडाउन से पहले से बढ़ रहा था और 40 सालों में सबसे ज़्यादा लॉकडाउन का, सॉरी, 40 सालों में सबसे ज़्यादा unemployment इंडिया में हुआ था दोस्तों, समझ लीजिए, और अभी भी तो। लेकिन जब लॉकडाउन हुआ तो उस unemployment को और इसने क्या कर दिया, ग्रेव कर दिया दोस्तों, और भयानक कर दिया, समझ लीजिए। इंडिया में टोटल समझ लीजिए कि 35 मिलियन ऐसे लोग हैं जो अनएम्प्लॉयड है, उनके पास कोई नौकरी नहीं है। ये तो वो हैं जो कि पहले से थे, लेकिन लॉकडाउन को लगने के बाद में 21 मिलियन की सैलरी चली गई है दोस्तों, 21 मिलियन सैलरीड पर्सन की जॉब चले गए हैं, तो वो कहाँ जाएंगे? वो एडिशनली इसी डेटा में ऐड हुए हैं। तो कुल मिला के आपके पास में फिफ्टी सिक्स मिलियन ऐसे पीपल आज इंडिया में जो कि अनएम्प्लॉयड हैं, और उसमें से जो मैंने आपको बताया था कि 21 मिलियन जो है जिनकी जॉब चली गई है वो कहाँ गए होंगे, वो किसी दूसरे सेक्टर में इन्वॉल्व हुए हैं। और अधिकांशतः लोग हमारे इंडिया में फार्म सेक्टर को जाके ज्वाइन किए हैं दोस्तों। तो अगर वो फार्म सेक्टर में गए हैं तो पहले से तो हम लोग फार्म सेक्टर में इन्वॉल्व लोगों को काउंट नहीं कर रहे हैं जिनका जरूरत नहीं है वहाँ पे, लेकिन जो ये 21 मिलियन एक्स्ट्रा गए हुए हैं लॉकडाउन के चलते, वो क्या कर देंगे, जाके फार्म सेक्टर में डिसगाइज्ड unemployment क्रिएट करेंगे। मतलब ये है कि उनको ज़रूरत नहीं है उस सेक्टर में काम करने का, क्योंकि अगर वो नहीं उसमें काम करेंगे तो भी प्रोडक्शन पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है, तभी हमारी economy उतनी ही रहेगी। लेकिन इनके जाने से क्या होगा, फार्म पर और लोड पड़ेगा, लेकिन कोई बूस्टअप नहीं होगा, कोई प्रोडक्टिविटी नहीं होगी, कोई इनकम में ज़्यादा बदलाव नहीं होगा दोस्तों। That is the disguise employment, unemployment, कि लोगों को ज़रूरत नहीं है लेकिन फिर भी उसमें जाकर ज़बरदस्ती इन्वॉल्व हो रहे हैं। तो दोस्तों ये सिनेरियो आज इंडिया में हो चुका है, समझिए लॉकडाउन के चलते, और इसके पहले जो सिनेरियो हो चुका था और inflation और unemployment को लेकर सब। तो inflation भी एक तरीके से है और एक तरफ से unemployment भी है, जॉब की अपॉर्चुनिटी भी कम हो रही है। तो ये सारे चीज़ों को मिला के इंडिया की economy क्या हो रही है, इंडिया का जो unemployment लोगों के बीच में बढ़ रहा है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, और साथ ही साथ में inflation भी बढ़ रहा है दोस्तों।
तो दोस्तों ये कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जो कि हम लोग आज जिक्र किए, जो कि हमारे इंडिया के रियलिटी से वाकिफ़ कराता है कि किस प्रकार से सिचुएशन बदल रहा है धीरे धीरे। ऐसा नहीं कि unemployment अभी ही बढ़ा हुआ है, unemployment पहले भी था, लॉकडाउन से पहले भी था, लेकिन लॉकडाउन ने उसको और इनग्रेव कर दिया दोस्तों। जॉब की अपॉर्चुनिटी कम हो रही है यहाँ पे, inflation हाई हो रहा है। जो डीजल पेट्रोल के लेके BJP government कभी बोलती थी कि ये तो हमारे भाग्य का खेल है कि इस समय डीजल पेट्रोल कम हो गया, लेकिन वहीं देखिए अब उनका भाग्य पलट गया। जिस समय पहले जिस रेट पे पहले पेट्रोल बिकता था उस रेट पे आज डीजल बिक रहा है, उससे भी ज़्यादा महंगाई पे, उससे भी ज़्यादा महंगे रेशियो में आज डीजल बिक रहा है दोस्तों। तो ये सब सिनारियो हैं जो कि लोगों को कंसीडर करनी चाहिए, सोचना चाहिए क्यों इंडिया में ऐसा हो रहा है, क्यों unemployment इतना तेज़ी से बढ़ रहा है, लोगों को रोज़गार नहीं मिल रहा है। केवल बड़ी बड़ी बातें करने से economy में डेवलपमेंट नहीं होता, कुछ करना भी पड़ता है दोस्तों। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जो कि हम लोग यहाँ पे डिस्कस किए, कुछ inflation के बारे में और कुछ unemployment के बारे में। Thank you so much.